दोस्तों आज हमारे सामने हैं इंडिया की first premium compact SUV इसमें आपको इंडिया में first time BS6 emission norm compliant engines offer किये जा रहे है यानि कि इंडिया की पहली premium compact SUV है जिसमें आपको BS6 engines मिल रहे है इंडिया में अभी कोई भी car manufacturer आपको BS6 engine offer नहीं कर रहा है compact SUV segment में और इस car का नाम तो हर को ही जानता है Kia Seltos अपने segment की सबसे ज़्यादा popular car रही है मतलब first day of booking ही इसकी करीब 6000 से ज़्यादा bookings हो गई थी तो पता चलता है कि कितने ज़्यादा buyers इसको लेना चाते है और कितने बड़िया ये features देती है हमें कितने बड़िया इसमें looks मिलते है तो आज की इस video में हम इसका exclusive walkaround review करने वाले है जिसमें हम detail में बात करने वाले है इसमें जो हमें variants offer किये जा रहे है और किस variant में हमें क्या feature मिलेगा किसमें हमें sunroof मिलेगी वहीं बात करेंगे इसके engines की भी मतलब diesel petrol सारी engines की बात करेंगे इसकी mileage मैं आपसे share करने वाला हूँ जो की official mileage है transmission की बात करेंगे automatic और manual transmissions की और वहीं मैं इसकी pricing भी आपसे share करूँगा और जैसे जैसे इसकी price change होते रहेगी मैं description में आपको updated रखते रहूँगा वहीं इसकी interior की भी बात करने वाले है और मतलब इसके पिलकुल आपसे एक पूरी detail में आपसे share करूँगा तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो मेरे चैनल को प्लीज अभी subscribe कीजिए ताकि आपको जल से जल कोई भी update मिल सके तो Kia Seltos, Kia Motors की पहली offering है इंडिया में मतलब सबसे best looking SUV में इसे कह सकता हूँ एक मतलब एक plus 4 meter segment की तो ही लेकिन बहुत ही बहतरीन looks के साथ आती है काफी बड़ा booty space देती है powerful engines के साथ आती है completely आपको LED headlamps मिल जाते है इसमें काफी बढ़िया wheel size मिल रहा है आपको alloy wheels मिल रहे मतलब बेस variant से ही sunroof मिल जा रही है अगर हम इसे कहें तो इसको एक best looking feature loaded premium compact SUV कहेंगे अपने segment की अभी तक इससे थोड़ी good looking हमें लगती थी XUV 3OO लेकिन Seltos उसे कहीं better लगती है front में आपको LED bar मिल जाता है tiger nose grill आपको front में मिली रही है मतलब Kia की जो design philosophy है काफी बहतरीन है SUV stance तो इसमें मिली रहा है काफी board आपको इसमें cladding तेखने को मिल रही है chrome door handles मिल जाएंगे आपको इसमें वही completely piano black finish आपको इसके roof में मिल जाएगी मतलब बहुती बहतरीन आपको tail lamps में मिली रहे है इसमें ice cube आपको इसमें fog lamps मिली जाएंगे काफी sleek आपको इसमें मिल जा रहे है LED head lamps मतलब looks आप देखके मुझे comment करके बताइए कि कितने बहतरीन लग रहे है वहीं is kit plates आप इसकी देखी सकते है मतलब जो front का इसका grill area है काफी जादा sleek रखा गया है उसे जिससे इसको एक aggressive look मिले है मतलब एक sporty look देने के लिए इसको ये सब किया गया है इंडिया में मतलब इसको buyers काफी जादा पसंद कर रहे है इसके looks के वज़े से भी और जो premium features ये में दे रही है मतलब cell toss तो बिलकुल एक अपने segment का leader बनने वाली है जैसे कि अभी तक लोग Hyundai की kreta लेते थे तो आप वो सारे buyers लेने वाले इसको जैसे कि आप इसके LED का बार दे सकते हैं मतलब इस segment में फर्स टाइम है LED इसमें बिलकुल एक बिलकुल एक narrow theme आपको मिलेगी first segment आपको इसमें multi-layer turn indicators मिल रहे है ice cube LED fog lamps मिल रहे है जो कि अभी तक कहीं नहीं मिलते थे इंडिया में Kia Seltos को इंडिया में दो ट्रिम्स में उफर किया गिया है जो इसकी पहली base trim है वो है tech trim जो की थोड़ी family oriented है मतलब एक plus riding आपको इसमें मिल जाएगी वहीं अगर आप इसकी एक sporty trim की बात करें तो वह है जीटी लाइन ट्रिम जो की एक sporty performance oriented है उसमें आपको powerful petrol engine मिलता है जो की turbocharged है जिसकी हम आगे बात करेंगे total इसमें 3 engines offer किये जा रहे है 4 transmission offer किये जा रहे है जो की काफी बढ़ी है variety आपको दे देते हैं जिसकी हम आगे detail में बात करेंगे इसकी mileage भी मैं आपसे share करने वाला हूँ अब बात करते हैं इसके ground clearance की तो इसमें हमें 190 mm का ground clearance offer किये जा रहा है जो की काफी बढ़ी है अपने segment के हिसाब से इसकी length है 4.315 meters की ये भी काफी बढ़ी है अपने segment के हिसाब से इसकी width है 1.8 meters इसकी चोड़ाई है तो काफी जादा है height इसमें दी गई है 1.62 meters की तो काफी बढ़ी है headroom offer करीगी wheelbase भी इसका अपने segment में जादा है 2.61 meters का boot space इसमें 4.33 liters का दिया जा रहा है जो की काफी बढ़ी है आपको cargo capacity दे देता है अब जैसे हमें Kia Seltos में दो trims offer की जाती है GT line और tech line जो GT line है वो top of the line trim है और जो tech line है वो base trim आप कह सकते है वहीं GT line में आपको सिर्फ 1.4 liter का turbo charge petrol engine मिलेगा जिसमें आपको एक manual transmission offer किया जाता है 6 speed car वहीं 7 speed car dual class transmission भी offer किया जा रहा है GT line में वहीं उसकी power है 140 bhp की और 242 mm का वो talk output देगा 1.4 liter का petrol engine और काफी जादा powerful engine है और इसकी mileage भी काफी बढ़िया है मैं अभी आगया आप से शेर करूँगा वहीं जो इसकी दूसरी normal trim है वो है tech line trim उसमें हमें 2 engines offer किये गए है जो कि यह 1.5 liter का petrol engine और 1.5 liter का diesel engine जो 1500 cc का petrol engine है उसमें आपको 6 speed का manual transmission offer किये जाता है वहीं उसमें आपको CVT का option भी दिया गया है उसके power figures है 115 bhp के और 144 mm का उसमें talk output मिलेगा आपको वहीं diesel engine जो मिल रहा है इसमें 1500 cc का उसमें भी आपको 6 speed का manual transmission मिल रहा है लेकिन 6 speed का आपको उसमें top converter automatic transmission दिया जा रहा है उसमें आपको CVT नहीं मिल रहा है जिसकी performance भी ज्यादा बेटर होती है CVT से डीजल के मामले में वहीं उसकी power figure सेम है petrol engine की तरही 118-15 bhp की लेकिन उसके talk out को ज्यादा है 250 mm का उसमें talk out को मिल जाएगा अब ये तो बात रही इन तीरों engines की जो 1.4 liter का petrol engine है वो 140 bhp बना रहा है 1500cc का diesel engine और petrol engine दो रही 115 bhp बना रहा है talk में थोड़ा difference है अब बात करते हैं इसकी mileage की क्योंकि mileage की बारे में हरको ही जानना चाता है क्योंकि BS6 गाड़ी है इंडिया में पहली बार SUV segment में है तो mileage हर को ही देखना चाता है तो मैं आप से share करता हूँ तो जो किया CELTOS का 1500cc का petrol engine है 6-speed के manual transmission के साथ आपको offer करेगा 16.4 kmpl का mileage ये सारी ही mileage ARAI certified है और बिल्कुल मैं आप से official mileage share कर रहा हूँ वहीं CELTOS का 1500cc का petrol engine CVT के साथ offer करेगा 16.3 kmpl का mileage जो की थोड़ा कम है यानि की 100 मिटर से कोई difference पढ़ता नहीं है अब बात करते है कि diesel engine की जो 1500cc का diesel engine है manual transmission में offer करेगा 20.8 kmpl का mileage जो की काफी जादा है अपने segment के साब से भी वही CELTOS का 1500cc का diesel engine automatic transmission में offer करेगा 17.8 kmpl का mileage वही 1.4 litre का turbo petrol engine जो की manual transmission में भी मिल रहा है वह आपको 16.1 kmpl उफर कर देगा वहीं वो DCT के साथ offer करेगा 16.2 kmpl का तो इसका सबसे जादा जो popular engine रहने वाला है 1.4 litre का petrol engine लेकिन इस 1.4 litre engine का एक डाउनसाइड यह है कि इसके top of the line invariant में आपको automatic option नहीं मिलता है जो कि हम आगे देखिंगे तो अगर हम इसको अभी compare करेगा तो क्रेटा के 1.6 petrol उसका mileage अभी है 15.29 kmpl का जो की अभी भी जादा है 16.41 के figure से जो की आपको इसके तर्बो पेट्रोल में मिल जा रहा है तर्बो पेट्रोल इंजन ज्यादा पाउरफुल भी है ज्यादा रिफ्राइंट भी है और बिया सिक्स कम्पाइंट भी है और यूंडे और किया दोनों शेर करने वाले हैं 1500cc के डीजल और पेट्रोल इंजन को अपनी नेक्स जेनरेशन की क्रेटा फेसलिफ्ट और वन्ना के लिए जो इंडिया में नेक्स टेयर आने वाली है तो आपके लिए किया सेल्टॉस के इंजन दो काफी बढ़िया रहने वाले है मालेज भी काफी बढ़िया है तो इंटिरियर में थोड़ी चेंजे की बात करूं तो जो टेक ट्रिम है वो थोड़ी फैमिली और नीट के साफ से बनाए गई है उसमें आपको डूल टोन ट्रीटमेंट मिल जाएगा थोड़ा बेज का भी यूज इसमें मिलेगा आपको थो अपको बेजिंग मिल जाएगे एकस्टीरियर में तो जीटी लाइन लेना भी एक बैटर ऑप्शन हो सकता है आपके लिए दोस्तों अब बात करते हैं इसके वेरियंट की क्यूंकि इसके वेरियंट भी काफी जादा कॉमन हो गए है किया सेल्टाउस को टोटल सेवन वेरिय है ही夏 てी के निट फ्लास आपको टीजल एकसर्टीक गीशन हो सबसे पहले बात करते हैं किया सेल्टाउस के बैस डीजल वेरियंट की जो कि है फिए ती जिसमें आपको सिर्फ डीजल बैस किया जैजिया जा रहा है 1500cc का diesel engine है और उसमें आपको 6-speed का manual transmission मिलेगा लेकिन ये base model होने के बाद भी काफी जादा feature loaded है मतलब बहुत ही बड़िया आपको useful feature आपको मिल जाते है safety के front में आपको ABS, EBD इसमें मिली रहा है dual front airbags आपको उसमें offer किये जा रहा है shark fin antenna वो भी दिया जा रहा है इसमें वहीं skit plates आपको उसमें मिल जाएगी front और rear दोनों में जिससे इसको एक SUV stars मिल जाता है base model से ही मतलब आपको बिल्कोल इसमें एक fika सा feel नहीं आएगा काफी बढ़िया है वहीं 4 speaker का आपको इसमें sound system मिलेगा मतलब इसमें base variant वाली बात कुछ ही नहीं मतलब आपको बढ़िया feature loaded मिलने वाला है pricing भी इसकी काफी बढ़िया रखी गई है वहीं Arkman का आपको इसमें music system मिल रहा है बता चुका हूं T.S. Heltos के base model में आपको steering mounted control दिये जा रहे है ये भी एक इसका plus point है Rear AC VENT भी आपको base model में ही मिल रहे है जो कि इसका diesel variant है फिर भी आपको इतने feature दिये जा रहे है Follow Me Home Headline भी आपको इसमें मिल जाएंगे जो कि अतना बड़ा feature नहीं है लेकिन जो इसका rear AC VENT है और जो जो इसमें ABS-CBD ये सब कुछ दिया गया है काफी बड़िया package बना देता है इसको भी वहीं किया सेल टॉस का जो second base model है वह है HTK Plus इसमें भी आपको 1500cc का diesel engine मिल रहा है लेकिन इसमें manual transmission के साथ-साथ आपको 6-speed का torque converter भी offer किया जा रहा है इसमें आपको जो additional feature मिलेंगे base model से वहंगे projector headlamps वहीं LED DRLs मिल जाएंगे दोस्तों वहीं सेग्मेंट में फर्स ताइम दिया जा रहा है LED mood lightings यह मतलब एक तरह की interior की ambient lighting आप कह सकते है जो की music system से controlled है जैसे की आपकी base travel सुपर नीचे होंगी तो यह अपनी lights को change करेगा जैसके RGB आपनी lights देखी होंगी cruise control आपको उसमें मिल जाएगा smart key मिल रही है आपको उसमें push button start भी दिया जाएगा इसमें power folding ORBMs आपको इसमें मिल जाएगे वहीं एक unique feature और दिया जाएगा इसमें one touch up और one touch down इसमें दिया जाएगा लेकिन वो सिर्फ driver window के लिए होगा यह भी एक plus point इसक लिए है अब बात करते है किया सेल्टॉस के third variant की वो है HTX variant उसमें आपको 1500cc का diesel engine मिलेगा लेकिन automatic उसमें नहीं मिलता है जो इसमें आपको additional मिल जाता है वो आपको मिल जाता है full LED headlamps मतला 4 LED आपको इसमें segmental मिल जाएगी LED DRLS इसमें दिये जाएंगे वही LED DRLS इसमें दिये जा रहे है front में जो आपको light bar अभी मैंने दिखाया है वो आपको इसी variant से मिलना शुरू होगा यानि कि third variant से और जो आपको LED design में आपको square fog lamp मिल रहे है जिसको किया गयती ही ice cube design theme तो वो भी आपको इसी variant से मिलेगा LED tail lamps भी आपको इसी से मिलने वाल है और 1.25 inches की आपको जो इसमें touch screen infotainment system मिल रहा है वो भी इसी variant से मिलेंगे 17 inches के alloy wheels भी आपको इसी variant से मिलेंगे वहीं आपको steering wheel में थोड़ा leather wrapping मिल जाएगी rear seat इसकी reclinable होने वाली है 60-40 का option भी दिया जा रहा है वहीं M.I.D. इसकी 7 inches की हो जाएगी अब यूवो connectivity app इसमें मिल जाएगी यानि की अब ये connected SUV भी बन जाएगी इस variant के बात वहीं wireless charging भी offer की जा रही है USB और ये सब कुछ इसमें common feature दिये जा रहे है air purifier भी additional किया जा रहा है लेकिन टायर प्रेशर मोनिक्टरिंग सिस्टम भीस में दिया जाएगा जो की आपको फोर्ड की एको स्पोर्ट के top of the line वीरेंट में मिलता है वो सब आपको इसमें मिल जाएगा अब बात करते है Kia Seltos के diesel के top variant की यानि के Seltos के ही top variant की बात कर लेते है इसका नाम है Kia Seltos HTX Plus इसमें आपको manual भी मिल जाएगा और automatic transmission भी मिल जाएगा इसमें जो आपको additional feature मिल रहे है वो है UV cut glasses मिलेंगे जो की आपको पहले बलीनों की Zeta में भी मिलते थे 8 speaker का Bosch stereo sound system भी दिये जा रहा है जो की अपने में ही काफी बढ़िया sound system होता है JBL से भी जादा better perform करता है 360 degree का आपको इसमें viewing camera मिल जाएगा ventilator seats भी आपको इसी variant से offer की जाएगी wireless charging तो इसमें पहले भी मिल रही थी और जो electric sunroof है वो भी आपको top of the line variant में ही मिल रहा है कि Seltos के petrol में भी बात होने वाली है rain sensing vapors इसमें दिये जाएंगे अब इसमें आपको six airbags दिये जाने वाले है वहीं dry modes भी आपको इस variant से मिलने स्टार्ट हो जाएंगे लेकिन सिर्फ automatic transmission के साथ manual के साथ ये कुछ नहीं मिलने वाले है front parking sensor तो standard होने वाले इस variant में यानि कि diesel का top variant आपको इतना बेटर नहीं है क्योंकि pricing भी काफी जादा है अब चलते है GT line के और जो कि इसके एक sport oriented line है और इसमें आपको सिर्फ petrol engine मिलेगा और जो इसका 1.4 liter का turbo petrol engine है वो भी आपको GT line में ही मिलेगा अब बात करते हैं GT line के base variant के इसका नाम है Kia Celtos GTK इसमें आपको दो इंजन्स ओफर किये जा रहे है एक है 1500 cc का petrol engine जिसमें आपको सिर्फ manual transmission दिये जरा है और दूसरा है 1.4 liter का GDI turbo petrol engine जिसमें भी आपको सिर्फ manual transmission मिलेगा और आटोमेटिक अभी नहीं मिलने वाला है मतला भी इसका base petrol variant आप कह सकते है आप 1.5 liter बी petrol ले और 1.4 liter बी petrol इसमें ले सकते है इसमें आपको standard safety feature मिल जाएंगे ABS मिलेगा, EBT मिल जाएगा dual front airbags मिल जाएंगे LED headlamps मिल जाएगे आपको डिर्क्ली इसी वेरेंट से मिल जाएगी है जो भी काफी बढ़िया पैकेज बन जाता है अपने में LED light bar वी आपको base variant नहीं मिल जा रहे है LED fog lamps आपको इसमें मिल जाएगे जो कि Ice Cube डिजाइन की साहता रहे है मतलब इसमें base variant वाली बात अभी कुछ रहनी गई है मतलब इसमें mid variant से भी उपपर की बात होगी है 17 इंचेस के alloy wheels इसमें मिल रहे है वहीं steering mounted control इसमें भी मिल रहे है common है Bluetooth भी आपको इसमें मिलेगा smart key push button भी मिलेगा reclinable rear seats भी मिलेंगी तो यह भी एक बड़िया package आपके लिए अब बात करते है किया CELTOS के petrol में second base model की जो कि किया CELTOS GTX इसमें भी आपको दो इंजन ओप्शन मेल जाएंगे 1.5 liter का simple petrol engine जिसमें आपको manual transmission के साथ साथ इस भार CVT भी दिया जा रहा है वहीं आपको 1.4 liter के turbo petrol engine के साथ DCTB आपको offer किया जाएगा इस variant से इसमें जो आपको additional मिलेगा वो थोड़े better looking आपको इसमें allow wheels मिलेंगे जो की काफी जादा पसंद किये जा रहे है वहीं 8 inches के इसमें आपको head up display unit मिल जाएगी यह feature first in segment है और इसी variant से आपको मिलेगा 7 inches के आपको इसमें IDB offer की जा रही है वहीं किया कि UA connectivity feature भी इसी variant से मिलेंगे यानि कि एक connected SUV के सारे feature इसी variant से मिलने वाले है drive modes मिल जाएगा आपको इसमें multiple climate control का feature मिल जाएगा wireless charging मिल जाएगी इसमें आपको इसमें नहीं दिया है इसमें आपको इंजन भी सरफ एक ही दिया जा रहा है 1.4 लिटर का GTI turbo petrol engine जिसमें आपको सिर्फ manual transmission दिया जा रहा है जो इसके additional feature वह बोश का 80 speaker का sound system वहीं 8-way power adjustable आपको इसमें driver seat मिल रही है electric power sunroof दी जा रही है 360 degree camera दिया जा रहा है ventilator seats दी जा रही है जो मैं उतना बड़िया feature नहीं कहूंगा इसमें अगर एक automatic option दे देते तो ये काफी बड़िया package बन जाता है pricing इसकी जहां तक मैं कहूं expected है 8.49 lakhs तक होने वाली है क्योंकि इससे पहले हमने Hyundai की venue देखी थी वो 6.5 lakhs में इसका base model offer कर दिया था तो अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो please वीडियो को like कीजिए अगर पसंद नहीं आईए तो मुझे comment भी कीजिए और dislike भी कर सकते है बाकि मेरे चल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए और comment भी जरू कीजिएगा जैहिंद one demand